Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. कैसे हैं फ्रेंड, उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड, इस video के माध्यम से मैं आपको जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट टू परीक्षा सेशन 2019-22 एंड Special परीक्षा कब होगा, इस video के माध्यम से हम आपको सारा का सारा डाउट क्लियर करेंगे। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली सारी अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिले। चलिए video को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर समझनी होगी। आप सभी को मालूम है कि जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट वन सेशन बीस तेईस एंड Special परीक्षा द्वारा इक्कीस का जो एग्जाम है अभी चल रहा है। उसमें आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अभी तक यानी कि समझिए कि ऑनर्स पेपर का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है और एक दिन अभी सब्सिडरी का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, उतना ही दिन में 110 स्टूडेंट के आसपास छात्रों को एक्सपेल्ड कर दिया गया है। अब आप लोग समझते होंगे कि आखिर इन छात्रों को क्यों एक्सपेल्ड किया गया है। उन लोगों के पास दो साल का समय था तैयारी करने का, लेकिन उन लोगों ने तैयारी बिल्कुल भी नहीं किया और परीक्षा में चीट का सहारा लिए, जिसके कारण वो पकड़े गए और उनको एक्सपेल्ड कर दिया गया। फ्रेंड, साफ साफ शब्दों में कहा जाए तो अब आपके एग्जाम में चोरी नहीं हो रही है। हो सकता है कि थोड़ा इधर उधर हो, वो अलग बात है, लेकिन अब आपके एग्जाम में चोरी नहीं हो रही है, तो इस बात को आप सभी ध्यान देंगे। फ्रेंड, यहाँ पर एक और बात आप सभी को जानना जरूरी है। फ्रेंड, अगर आप लोग स्नातक पार्ट टू सेशन उन्नीस बाईस का एंड Special परीक्षा का एग्जाम देने वाले हैं तो आप सभी अभी से ही तैयारी करनी शुरू कर दें। अगर आप लोग तैयारी नहीं करेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो आप सभी के लिए भी मुश्किल होने वाला है, क्योंकि अब आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा दिनों का समय नहीं बचा है। तो अगर अभी तक आप लोग गेस पेपर नहीं लिए हैं तो गेस पेपर ले लें। अगर आप लोगों के पास बुक है तो बुक से ही तैयारी करें। अगर आप लोगों के पास ना ही बुक है ना ही गेस पेपर है तो आप सभी यूट्यूब का भी सहारा ले सकते हैं, गूगल का भी सहारा ले सकते हैं। लेकिन आप लोग गूगल का भी सहारा लेंगे तो आपको मालूम कैसे चलेगा कि आपके पार्ट टू में किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। आप लोगों को तो ये भी आइडिया नहीं है क्योंकि आप लोग पढ़े ही नहीं है। सभी स्टूडेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल बुक देखते ही नहीं है, कुछ स्टूडेंट हैं जो थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं।
तो फ्रेंड, आप सभी को यहाँ पर एक बात बता दूं, व्हाट्सअप नंबर अस्सी आठ सौ बत्तीस अट्ठासी नौ सौ नौ पर जा कर के व्हाट्सअप करें, वहाँ से आपको क्वेश्चन बैंक उपलब्ध करा दिया जाएगा। उसके लिए आपको कुछ मिनिमम चार्ज देने होंगे। और अगर आप सिलेक्टेड क्वेश्चन लेना चाहते हैं, आप सभी को मालूम है कि जो बीस तेईस पार्ट वन का एग्जाम हो रहा है उसमें लगातार हमारे सिलेक्टेड क्वेश्चन से चार पाँच छः सात क्वेश्चन आ रहे हैं प्रत्येक पेपर में। तो अगर आप लोग सिलेक्टेड क्वेश्चन लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप लोग व्हाट्सअप करें, जो कि मैं आप सभी को व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर शो हो रहा होगा, आप सभी देख पा रहे हैं। उसके लिए भी आपको मिनिमम चार्ज देने होंगे। फ्रेंड, बिना पैसे के कोई भी काम नहीं करता है, इसलिए हर हाल में आपको पैसा देना ही होगा, तभी आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन उपलब्ध हो पाएगा या क्वेश्चन बैंक आप सभी को उपलब्ध हो पाएगा। देखिए फ्रेंड, अभी हमारे पास zoology honours, history honours, political science honours, economics honours तथा हिस्ट्री ऑनर्स, इन सभी का जो सिलेक्टेड क्वेश्चन है वो उपलब्ध है। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो जा कर के आप सभी ले सकते हैं। चलिए फ्रेंड, अब हम बात करते हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है कब आपका एग्ज़ाम होने वाला है। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि अभी पार्ट वन का एग्ज़ाम चल रहा है। पार्ट वन का एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आपका पीजी के कुछ सेशन का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद ही आपका पार्ट टू का एग्ज़ाम होगा। कहने का मतलब है जनवरी के अंत अंत तक आप सभी का एग्ज़ाम जो है शुरू हो जाएगा। अगर जनवरी के अंत में शुरू नहीं होता है तो फरवरी में हर हाल में शुरू हो ही जाएगा। तो आप लोगों के पास बस अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। आप समझिए कि आपके पास डेढ़ से दो महीने का समय बचा हुआ है, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करना शुरू कर दें। अगर आप लोग तैयारी करेंगे नहीं तो आप लोग एग्जाम में नहीं लिख पाएंगे, ये साफ साफ आप सभी समझ लीजिए। चलिए फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि ये बात आप सभी को समझ में आई होगी। चलिए फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।